नमस्कार फ्रेंड्स, Planet Hub चैनल में आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत है। और इस बार सब्जेक्ट रहेगा Kanya Rashi Shani Vakri 23 5 से लेकर 10 10 2021 तक, अक्टूबर की 10 तारीख तक शनि का वक्री भ्रमण रिट्रोग्रेड होने वाला है। और ये वक्री भ्रमण कन्या राशि वाले वर्गो साइन के लिए, मून साइन चंद्र कुंडली से बात कर रहे हैं, अगर बोलता नाम भी आपका कन्या राशि से है तो वो भी आपको लागू पड़ेगा। कन्या राशि बुध के घर की राशि और शनि वक्री रिट्रोग्रेड होने वाला है। तो ये शनि चल रहा है आपकी राशि से पंचम हाउस के अंदर, और वो पंचम हाउस में बैठ के वक्री भ्रमण सिक्स मंथ के लिए करीबन करने वाला है। शनि एक ऐसा प्लेनेट है जो मित्र राशि उसकी बोली जाती है, बुध, शुक्र और शनि, ये सब मित्र राशि है, ये सब मित्र ग्रह है उसके। बुध, शुक्र और शनि, ये तीनों खास दोस्ती है, याराना है। आप लोगों के बीच में जैसे दोस्तियां रहती है दोस्तों के बीच में, वैसे यहाँ बुध के घर की राशि कन्या राशि के लिए शनि महाराज इतने क्रूर नहीं गिने जाते, इतने खराब नहीं गिने जाते, लेकिन फिर भी वो वक्री ब्राह्मण है, वो कि वो टीचर है, वो शिक्षक है, वो पनिशमेंट देते हैं। अगर आपने गलती की है, आपने कुछ ऊपर नीचे किया है कामकाज में या कोई भी चीज़ के अंदर, तो शनि यहाँ पनिशमेंट देते हैं, वक्री होने वाले हैं, रिट्रोगेट होने वाले हैं। अगर शिक्षक पनिशमेंट देगा तभी स्टूडेंट सुधरेगा, तभी स्टूडेंट सही से वो गलत सम फिर से करेगा। इसलिए यहाँ शनि महाराज सिखाता है, दंड देता है, शिक्षा देता है। तो या जब भी वो रिट्रोगेट होते हैं, वक्री होते हैं, तो वो उनकी जो नज़र है वो तेज कर देते हैं, उनका स्वभाव है वो थोड़ा क्रोधमय हो जाता है। तो यहाँ पंचम हाउस में शनि वक्री होने वाले हैं। पंचम हाउस होता है अपने संतान का, विद्या का, अभ्यास का, लॉटरी का। यहाँ से पंचम स्थान आपके पूर्व पुण्य का है, जिसमें आपने जो कुछ भी पूर्व पुण्य कमाया है पिछले पाँच साल दस साल के अंदर आपने कैसा जीवन जिया, उसके ऊपर डिपेंड होता है कि यहाँ कैसा ग्रह अपना काम करेगा। इसलिए शनि यहाँ रिट्रोगेट होने वाला, अपने अच्छा जीवन जिया है, अपने लोगों को मदद की है, लोगों की दुआएँ आशीर्वाद लिए है, छोटे व्यक्ति को देखा है, आपसे निम्न कक्षा के लोग हैं, आप अफसर हो, बड़ी ऑफिस में बैठते हो, आपके वहाँ प्यून काम करता है, आपके नीचे जो भी अधिकारी काम करते हैं, लोग काम करते हैं, उसको आपने परेशान किया, तंग किया, उसको टाइम पे आपने सैलरी नहीं दी, उसके काम के बदले में आपने उसकी सैलरी काट ली, आधी कर दी, या उसको सैलरी जो मिलनी चाहिए वो नहीं दी आपने, तो वो सब चीज़ें यहाँ शनि महाराज देख रहा है और वो सब चीज़ें शनि बारी बारी से उसका पनिशमेंट देता है। इसलिए आपसे जितने भी छोटे लोग हैं उसके ऊपर हमेशा आप ध्यान दीजिए। छोटे लोग का जो विरोध है वो जो बिलोंग करते हैं वो शनि महाराज से बिलोंग करते हैं। शनि ग्रह एक ऐसा है जो निम्न कक्षा के लोगों को पकड़ के चलता है, जो रोजिंदा काम करने वाले हैं, जो मजदूर है, जो नौकरी करते हैं आपके वहाँ, आपकी गुलामी करते हैं, वो शनि के आधिपत्य में आते हैं। इसलिए इनको कभी परेशान मत कीजिए। लेकिन जब भी आपने परेशान किया है तो शनि जब भी रिट्रोगेट होगा, वक्री होगा, तो वो बराबर से वो बदला लेता है। इसलिए यहाँ शनि वक्री होंगे पंचम हाउस के अंदर। तो आपकी विद्या, आप अगर स्टूडेंट हो तो विद्या में आपकी, आपने सही में विद्या कितनी प्राप्त की है, आपको भेजा गया है पढ़ाई के लिए ट्यूशन में, स्कूल में, लेकिन आपने पढ़ाई नहीं की, आपने पढ़ाई से या क्लास से बंक्स मारी है, या आपने पढ़ाई को पूरे पूरा से न्याय नहीं दिया, तो यहाँ शनि महाराज वो पढ़ाई लिखाई के बारे में आपको बराबर शिक्षा देगा, दंड देगा। आपके रिजल्ट खराब हो सकते हैं, आए हुए रिजल्ट मार्क्स में कुछ न कुछ कमी हो जाएगी। आपने सोचा होगा मैं इतने मार्क्स लाऊंगा, लेकिन आपने बराबर से पढ़ाई नहीं की है, कॉन्सेंट्रेट नहीं किया है, तो यहाँ आपके मार्क्स कम आ सकते हैं। यहाँ आपको मार्क्स से काफ़ी हद तक आपको लॉस हो सकती है, आपकी विद्या से लॉस हो सकती है। आपके संतानों को ऊपर आपने ध्यान नहीं दिया। आप अगर उसके पेरेंट्स हो, कन्या राशि है आपकी, और पेरेंट्स पे होकर आपने अपने बच्चों के ऊपर ध्यान नहीं दिया है, तो ये सिचुएशन ऐसी बन जाती है कि भाई आपको उसकी पनिशमेंट मिल सकती है, क्योंकि आपकी ड्यूटी है, आप पेरेंट्स हो, आप माँ हो, आप बाप हो, आपको ध्यान रखना चाहिए अपने बच्चों का, संतान का, लेकिन आपने उसके ऊपर ध्यान नहीं दिया, आपने उसके ऊपर बराबर से कॉन्सेंट्रेट नहीं किया, आपकी जवाबदारी, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपने नहीं निभाई, इसके लिए ये सब सिचुएशन क्रिएट हुई है जो आपको अभी देखने को मिल सकती है। इसलिए जो आपने नहीं ध्यान दिया वो यहाँ आपको देखना है, आपने जो किया है वही आपको मिलने वाला है। सौ बात की एक बात है, इसलिए जो आपने बोया है वही आपको मिलने वाला है। शनि कुछ नहीं, ग्रह कोई खराब किसी के लिए होते नहीं है, आपके लिए, वो इसके लिए, उनके लिए, लेकिन सिचुएशन आपने कैसा जीवन जिया, आप किस तरह से आपका जीवन के ऊपर आप व्यतीत करते हो, ये सब डिपेंड उसके ऊपर है। इसलिए शनि यहाँ वक्री होंगे तो आपके संतान, आपकी विद्या, आपका पूर्व पुण्य, वो सब कम कर सकता है, उसमें घाटा ला सकता है। आपने अच्छा काम किया है लेकिन सामने आपने इतना बुराई भी की है, लोगों की खुजली की है, जो बोलते आप इधर की उधर किया है, तो वो भी आपको देखने को मिल सकता है। शनि की नज़र के ऊपर भी ध्यान देना चाहिए। शनि की नज़र कहाँ कहाँ गिरती है। शनि की जो नज़र है, थर्ड नज़र, वो सप्तम स्थान पे गिरती है, तो पत्नी पति से मतभेद मनभेद बन सकते हैं, पार्टनर आपसे ऑपोजिट में जा सकता है, पार्टनर से वाद विवाद हो सकते हैं, मतभेद मनभेद हो सकता है, जाहिर में कोई आप बदनामी मिल सकती है, आपको अपयश मिल सकता है। यहाँ ऐसे योग काम करने वाले हैं।
शनि की जो सप्तम नज़र है वो इलेवेंथ हाउस पे बड़े भाइयों से, दोस्तों से, यारों से, ग्रुप सर्कल से आपको नुकसान पहुंच सकता है। वहाँ आपको कुछ आपसे दगा हो सकता है, आपको दिखाया कुछ और और निकला कुछ हो, वैसे भी हो सकता है, मिसगाइड हो सकता है आपसे साथ। इसलिए वहाँ संभल के चलिए, देख के चलिए, अपनी आंखें खुली रख के चलिए। वहाँ आपने ध्यान नहीं दिया, दोस्तों के पीछे, बड़े भाई बहनों के पीछे ध्यान नहीं दिया, तो अभी आपको उसका हर्जाना भुगतना पड़ सकता है। और शनि की जो लास्ट नज़र है, दसम नज़र, वो सेकेंड हाउस पे गिर रही है। दोस्तों समय कम है, कम समय में बताना है क्योंकि बहुत से काम रहते हैं, लेकिन संक्षिप्त में बताएंगे तो उसका मज़ा अलग ही है। शनि की जो दसम नज़र है वो बैठते हैं सेकेंड हाउस के ऊपर, तो यहाँ रुपयों से लगती चीज़ों में आपके ऊपर चेकिंग आ सकती है, जिसके वहाँ इनकम टैक्स की रेट गिरती है, वो थोड़ा स, मतलब जिसके ग्रह ऐसे हैं तो इस टाइम पे आपके वहाँ इनकम टैक्स की रेट गिर सकती है, आपको हर्जाना भुगतना पड़ सकता है। बैंक से लगती चीज़ों में आपने कुछ गफला किया है तो वो भी आपके ऊपर कोई भी ऐसी इंक्वायरी आ सकती है। कुटुंब फैमिली से वाद विवाद बन सकते हैं, मतभेद मनभेद ज़्यादा बन सकते हैं। कुटुंब फैमिली में आपके ऑपोजिशन में आप जा सकते हैं लोग। इसलिए ऐसी कोई भी समस्या है तो आप हमको इस नंबर के ऊपर व्हाट्सअप करके एक मामूली फीस से आप अपना आने वाला कर संवार सकते हैं, आपकी समस्या उसका समाधान कर सकते हैं और बहुत से अच्छे दिन आपके ला सकते हैं। ऐसे और के वीडियो लेके आऊँगा, तब तक के लिए नमस्कार।